नमस्कार मैं हूँ वैश नवीर उबरू बिहार पर आज दिन भर की बड़ी खबडों में आपका स्वागत है चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की बड़ी खबडों को बिहार में मंत्री मंडल के विस्तार होते ही निती सरकार ने बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की निउक्ति कर दी है सरकार ने 1992 बैच के वरिये आईयस अधिकारी रवी मनु भाई परमार को BPSC का नया अध्यक्ष बनाया है सामाने प्रसासन विभाग ने इसके लिए अधिसूचना भी जारी कर दी है भारत ने नागरिक्ता संसोधन अधिनियम पर अमेरिका की टिपनी का जबाब दिया है भारतिये विदेश मंत्राले ने कहा CAA भारत का आंत्रिक मामला है CAA लागू होने पर अमेरिका का बयान गलत और अनुचित है भारतिये विदेश मंत्राले का ये जबाब अमेरिकी विदेश विभाग के उस बयान पर आया जिसमें कहा गया था कि हम 11 मार्च को नागरिक्ता संसोधन अधिनियम की अधिसूचना को ले कर चिन्तित है बिहार के चर्चित यूटूबर मनिस कस्यप ने भी चुनावी मैदान में उतरने की घोश ना कर दी है इस बीच जे एन्यू विवाद से निकले कॉंग्रेस ने ता कनहया कुमार को ले कर मनिस कस्यप ने बड़ा बयान दिया है यूटूबर ने दावा किया है कि काउंग्रेस पार्टी ने कनहया कुमार पर बिहार में नो एंट्री लगा दिया है विदेश मंत्राले ने सुक्रवार को बताया है कि मौलदीव में भारतिये सैने अफसरों के पहले दल को तकनीकी अफसरों से बदला जा चुका है विदेश मंत्राले के प्रवक्ता रंधीर जास्वाल ने अपनी सापताहिक ब्रीफिंग में बताया कि ALH हेलिकॉप्टर का संचालन कर रहे भारतिये सैने को के पहले दल की अदला बदली पूरी हो गई है बिहार का मौसम फिर एक बार करवट ले सकता है मौसम विभाग केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार उतरी उरीशा में समुंदर तल से 0.9 किलोमीटर उपर एक चक्रवाती परिसंचरन बना हुआ है इसके कारण 19 और 20 मार्च को पटना समेत राज्य के दक्षिन मध्य और पूर्वी छेतर में हलकी से मध्यम भारिस होने के आसार हैं वहीं सुक्रवार को पटना के अधिक्तम तापमान में 0.4 डिग्री सलसियस की व्रिधी दर्ज की गई है देहरादुन लखनवू, देहरादुन वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन 26 मार्च से नियमित होगा सोमवार को छोर कर यह सेमी हाई स्पीड ट्रेन सपताह में 6 दिन चलेगी सुक्रवार को रेलवे ने ट्रेन का नमबर और समय सारनी जारी कर दी 20 मार्च से वंदे भारत एक्सप्रेस के टिकटों की ऑनलाइन बुकिंग भी सुरू हो जाएगी सुल्तान गंज में गंगा नदी के उतरायन बहेगी अभी गंगा नदी अज गविनात मंदिर से दूर बह रही है 20 साल पहले तक गंगा नदी सुल्तान गंज के करीब से होकर उत्तर की ओर बहती थी फिर से गंगा नदी को सुल्तान गंज के करीब लाया जाएगा इसके लिए गंगा नदी में भरी गाद को निकाला जाएगा राज सरकार की काबिनेट से मंजूरी मिल गई है देश में नागरिक्ता संसोधन कानून के लागू होने के बाद इसे लेकर चर्चा छिर गई है विपक्षी पाठियों की ओर से तरह तरह के आरोप लगाये जा रहे हैं दूसरी और सरकार का कहना है कि इससे किसी की नागरिक्ता नहीं ली जाएगी इस कानून में ऐसा कोई प्रापधान नहीं है नितीज सरकार ने राज में 20 सूतरी कार्यानवयन की समीती का एलान कर दिया है CM नितीस इसके अध्यक्ष और समराथ चोथरी कारेकारी अध्यक्ष होंगे इसमें RJD और कॉंग्रेस के बागी विधायकों को जगह मिली है आरत के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने लोग सभाचुनाव की घोशना की पूर्व संध्या परदेश के सभी नागरिकों के लिए एक ओपन लेटर लिखा इसमें अनुछे 370 को निरस्त करना और GST को सामिल किया गया है उन्होंने लेटर के माध्यम से लोगों को आभार प्रकट किया उन्होंने विक्सित भारत या विक्सित भारत के संकल्प को पूरा करने में मदद करने के लिए सुझाओ भी मांगे हैं और बताया कि लोगों के साथ उनकी साज़ेदारी को पूरा होने में 10 साल होने वाले हैं। सेटलाइट टाउनसिप ग्रीन फिल्ड टाउनसिप विक्सित किये जाएंगे। ये प्रस्ताव भी मंत्री मंडल ने सुईक्रित किये हैं। भारत ने सन्युक्त राश्र में सभी प्रकार के धार्मिक भय की करी निंदा की है। युएन ने भारत की प्रतिनिधी। रूचिरा कंबोज ने कहा चाहे यहूदी विरोधी भाबना हो, इसाई धर्म का भय हो या इसलामोफोबिया हो सभी के खिलाप भारत कराई के साथ खड़ा है। मठ मंदिरों और गुरुद्वारों पर हो रहे हमले इनके उदाहरन है। सन्युक्त राश्र में इसलामोफोबिया से निपटने के उपाई पर प्रस्ताव पारित होने के बाद रूचिरा कंबोज बोल रही थी। पियम मोदी ने राज़त सुप्रीमो लालू यादब को आरे हाथो लिया है। पियम ने आज सुबह सुबह एक गाने वाला वीडियो जारी कर बताया की उनका परिवार कौन है। पियम मोदी के इस वीडियो के बाद लालू की मुश्किले बढ़नी तय मानी जा रही है। निस्पक्ष और सोतंत्र रूप से चुनाव कराने के लिए चुनाव आयोग आचार सहिता को लागू करती है। आज जब लोग सभा चुनाव की तारिकों का एलान हुआ तो आचार सहिता भी अपने आप लागू हो गया। ऐसे में चुनावी राज्यों में राजनीतिक दल को इसका पालन करना बेहत जरूरी हो जाएगा। इसके कुछ नियम होते हैं जो कि पूरे चुनावी प्रिक्रिया के दोरान भाजपा कॉंग्रेस और अन्य पार्टियों के दलों को मानने परते हैं। आचार सहिता चुनाव खत्म होने तक लागू रहते हैं। अभिनेता अ हमनी अवरुद होने के कारण एंजियो प्लास्टी किये जाने से जुरी खबडे मीडिया में आने के बाद सुक्रवार को उनके सुभ चिंतकों वर्संसकों ने इंटरनेट मीडिया मंचों पर चिंता व्यक्त की थी। बिहार लोक सेवा आयोक के द्वारा सुक्रवार को ली सिक्षक न्यूक्ती परिक्षा में पेपर लीग के कारण चार लाग से अधिक अभ्यर्थियों को परिसानी हुई है आखिर ऐसा क्यों हुआ मदरास हाइकोट ने आरसस से जुड़े संगठन सेवा भारती के खिलाफ अपमान जनक तिपनी करने के आरोप में हाल ही में एक यूट्यूबर पर पच्चास लाग का जुर्माना बतोर हर जाना ठोका है इसके साथ ही अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि अदालत ने आखों पर पट्टी नहीं बांद रखी है और ना ही आख बंद कर कर रह सकती है बिहार में महागटबंदन के घटक दलो में राज़द सबसे ज्यादा 28 उमीदवार लोकसभा चुनाव में उतारेगा राज़द ने सरवाध 26 उमीदवार वर्ष 2004 के लोकसभा चुनाव में उतारे थे जब राज़द को 22 सीटों पर जीत मिली थी 20 बरसों के बाद राज़द अपनी छमता का अधिक्तम उप्योग चुनाव मैदान में करने को तयार है समाजवाधी पाटी ने सुक्रवार को लोकसभा के 6 और परत्यासी घोसित कर दिये सप्पा ने भदोही लोकसभा सीट बंगाल की मुख्य मंतरी ममता बनर जी की पाटी तरिनमोल कॉंग्रेस के लिए छोड़ दी है 6 परत्यासियों में 5 दलित वो एक जाट को टिकट दिया गया है सप्पा ने नगीना लोकसभा सीट पर भी अपना परत्यासी घोसित कर दिया है पहले इस सीट पर भीम आर्मी के मुख्या चंदर सेखर आजाद को टिकट देने की चर्चा हो रही थी देश में SBI द्वारा Electoral Bond यानि चुनावी Bond के आकडो को जारी करने के बाद देश में बवाल मचा हुआ है वहीं इसको लेकर कनहया कुमार ने कहा की देश में केंदर सरकार खुली लूट मचा के रखा है ना खाऊंगा ना खाने दूंगा बोलने वाले मोदी जी खुद भी खा रहे हैं और जो उनको खिला रहे हैं उनको भी खिला रहे हैं इलेक्टोरल बॉंड पर सुप्रीम कोट बार एसोसियेशन के अध्यक्ष आदिस अगरवाल ने भारत के मुख्य नियाइधीस डीवाई चंदरचूर को पत्र लिखा है उन्होंने पत्र लिख कर चीफ जस्टिस से अदालत से अपने फैसले की फिर से समीक्षा करने का आगरा किया है बता दे कि इससे पहले सुप्रीम कोट बार एसोसियेशन के अध्यक्ष ने राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू को इस बारे में पत्र लिखा था लोग सभा चुनाव की तिथी की घोश्ट ना हो चुकी है बिहार में कुल साथ चरनों में चुनाव होगा इसमें पहले चरन में बिहार के चार सीट, दूसरे, तीसरे, चौथे और पाचवे चरन में पाच-पाच सीटों पर चुनाव कराए जाएंगे इसके अलावे चठे और साथमें चरन में आठाट सीटों पर चुनाव कराए जाएंगे इस बार 19 अप्रैल से चुनाव सुरू हो रहा है और एक जून को चुनाव खत्म हो जाएगा चुनावी बॉंड को लेकर रहुल गांधी ने बीजेपी पर बड़ा आक्रमन किया है रहुल गांधी ने चुनावी बॉंड को दुनिया का सबसे बड़ा जबरन वसूली रैकेट बताया राहुल गांधी ने कहा कि राजनीतिक दलो को तोड़ने और विपक्षी दलो की सरकारों को गिराने के लिए धन चुनावी बॉंड से आया ये दुनिया का सबसे बड़ा जबरन वसूली रैकेट है इसके नतीजे एडी जैसी एजनसी बुकतेगी इंद्रिये ग्रिह मंत्री अमित्साह ने सुक्रवार को पाकिस्तान को कस्मीर मुद्दे पर एक बार फिर से खुली चेतावनी दे दी है उन्होंने इस बात को साफ किया कि जो कस्मीर का हिस्सा पाकिस्तान के कबजे में है उसे वह भारत का हिस्सा ही समझे अमिट साह बोले पाकिस्तान के कबजे वाला कसमीर भारत का हिस्सा है और वहां के लोग चाहे वे किसी भी धर्म के हो भारतिये हैं पर्वत्य वहार पर अक्सर रेलवे की ओर से स्पेसल ट्रेने चलाई जाती है एक बार फिर होली को लेकर स्पेसल ट्रेनों के चलाने का रेलवे ने निर्ने ले लिया है होली स्पेसल के अलाबा कई और स्पेसल ट्रेने बिहार के लिए चलने वाली है पूर्व मध्य रेल के सी पी आरो विरेंद्र कुमार ने इस संबंध में जानकारी दी है कहा है कि एस्पेशल ट्रेनों की संख्या अभी और बढ़ाई जाएगी बसपा सपा वो कॉंग्रेस के कई नेता सुक्रवार को भाजपा में सामिल हुए इनमें दो पूर्व राज मंत्रियों सहित छे पूर्व बिधायक भी सामिल है वही मायवती सरकार में चिकित साव वो स्वास्ति मंत्री अनंत मिस्र उर्फ अंटु भी भाजपा प्रदेश कारियाले में आयोजित सदस्यता ग्रहन कारिक्रम के दोडान सभागार में मौजूद थे लेकिन वह अचानक उठकर चले गए अंटु मायवती सरकार में हुए एन आर एचेम घोटाले में आरोपित हुए थे IPL 2024 के सुरुवात 22 मार्च से होने जा रही है यह इंडियन प्रीमियर लीग का 17वा सीजन है IPL के आधिकारिक प्रसारन करता स्टार स्पोर्ट्स ने आगामी सीजन के लिए हिंदी और अंग्रेजी के टीवी कमेंटरी पैनल का एलान कर दिया है कमेंटरी पैनल में सुनील गवासकर, ब्रायन लारा, हर्बजन सिंग समेत, अनेक पूर्व दिगज क्रिकेटर है वहीं आउस्ट्रेलिया के अनुभवी वल्लेबाज स्टीव स्मित भी कमेंटरी करते हुए नजर आएंगे वाट्स अप आज के समय में हमारे लिए जरूरी माध्यम बन चुका है कमपनी समय समय पर यूजर्स के लिए नए फीचर्स लाती रहती है इसी करी में वाट्स अप ने एक नया फीचर दिया है जो की बेहद ही खास है वाट्स अप अपने यूजर्स के लिए एक बहतरीन फीचर लेकर आया है जिसमें कमपनी ने अब प्रोफाइल फोटो के स्क्रीन सॉट को ब्लॉक कर दिया है यानि अब कोई भी आपकी प्रोफाइल फोटो का स्क्रीन सॉट नहीं ले पाएगा चुनाओ के पहले और नतीजे आने के बाद इवियम को लेकर फैलाए जाने वाले जूट को लेकर निर्वाचन आयोक के साथ सुप्रीम कोट भी सक्त है सुप्रीम कोट ने सुक्रवार को भी इवियम से जुड़े दो ऐसे हिमामलों से जुड़ी याचिकाओं को ना सिर्फ खारिज की बल्कि एक याचिका करता पर जुर्माना भी लगाया है यह सभी इवियम की चोड़ी, गरबड़ी और कम्यों से जुड़ी थी हाला कि इसे लेकर कोई सबूत पेस नहीं किये गए थे अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है आपका पसंदिदा सोसल मीडिया प्लाटफॉर्म कौन सा है आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्षन में लिख कर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही धन्यवाद